नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। gorakhmundi बूढ़े व्यक्ति को जवान बना दे, आँखों को छह बाई छह कर दे और हमारे दिमाग को कंप्यूटर की तरह तेज कर दे। शरीर के सौ से ज्यादा रोगों का अद्भुत रामबाण उपाय है gorakhmundi.
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाय ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों gorakhmundi हमारे शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद है और इसके हमारे शरीर के लिए विभिन्न तरह के प्रयोग हैं। यह अजीर्ण, टीबी, छाती में जलन, पागलपन, अतिसार, वमन, मिर्गी, दमा, पेट के कीड़े, कुष्ठ रोग, विष विकार, ऐसे में बालों का सफेद होना, आँखों के रोग आदि में बहुत अधिक लाभदायक है। इसे बुद्धिवर्धक भी माना जाता है। gorakhmundi की गंध बहुत अधिक तीखी और तेज होती है। gorakhmundi एक ऐसी औषधि है जो आँखों को शक्ति देती है। आयुर्वेद में gorakhmundi को रसायन कहा गया है। आयुर्वेद के अनुसार रसायन का अर्थ है वह औषधि जो शरीर को जवान बनाए रखती है। तो आइए दोस्तों जानते हैं gorakhmundi के चमत्कारी फायदों के बारे में। आंखों के रोग, gorakhmundi के चार ताजा फल तोड़कर भली प्रकार चबाएं और दो घूंट पानी के साथ इसे पेट में उतार ले यानी कि पी जाएं तो एक वर्ष तक ना तो आपकी आंखें आएंगी और ना ही आंखों की रोशनी कमजोर होगी। gorakhmundi की एक घुंडी प्रतिदिन साबुत निगलने से कई सालों तक आंखें लाल नहीं होंगी। कुष्ठ रोग, कुष्ठ रोग होने पर gorakhmundi का चूर्ण और नीम की छाल मिलाकर काढ़ा तैयार कीजिए। सुबह शाम इस काढ़े का सेवन करने से कुष्ठ रोग बिल्कुल सही हो जाता है। bawasir, gorakhmundi का प्रयोग bawasir में भी बहुत अधिक फायदेमंद होता है। gorakhmundi की जड़ की छाल निकालकर उसे सुखाकर चूर्ण बनाकर हर रोज एक चम्मच चूर्ण लेकर ऊपर से मट्ठे का सेवन किया जाए तो bawasir पूरी तरह से समाप्त हो जाती है। जड़ को सील पर पीसकर उसे bawasir के मस्सों में तथा कंठमाला की गांठों में लगाने से बहुत अधिक लाभ होता है। पेट के कीड़ों में भी इसकी जड़ का चूर्ण बहुत अधिक फायदेमंद है। दिल, दिमाग और Liver के लिए gorakhmundi के पौधे उखाड़कर उनकी सफाई करके छाया में सुखा लें। सूख जाने पर उसे पीस लीजिए और घी चीनी के साथ हलवा बनाकर खाइए। इससे हमारा दिल मजबूत होता है, दिमाग तेज होता है और Liver को भी शक्ति मिलती है। तो दोस्तों ये तो हो गया gorakhmundi ke fayde. अब जानते हैं कि इसकी औषधि आपको बनानी कैसे है। 300 ग्राम gorakhmundi लेकर पीस लें, 100 ग्राम छानकर अलग रख लीजिए और बाकी बची 200 ग्राम gorakhmundi को 500 ग्राम पानी में उबालें। जब पानी 300 ग्राम बचे तब छान लें। साथ में ठंडी होने पर दवा निचोड़ कर रख लें। इस पानी को मोटे तले की कढ़ाई में डालें। उसमें 100 ग्राम गुड़ कूट कूट कर मिलाकर धीमा धीमा पकाएं। जब शहद के समान गाढ़ा हो जाए तब आग बंद कर दें। जब ठंडा हो जाए कि देखें कि काफी मात्रा में गाढ़ा हुआ या नहीं। यदि कम गाढ़ा हो तो थोड़ा सा और पका लें। फिर ठंडा होने पर इसमें 100 ग्राम बारीक पिसी हुई gorakhmundi डाल लें जो हमने पहले अलग रखी थी। अब 50 ग्राम चीनी या मिश्री में 10 ग्राम छोटी इलायची मिलाकर पीस लें, छान लें। हाथ को जरा सा देसी घी लगाकर मटर के आकार की गोलियां बना लें। गोली बनाकर चीनी इलायची वाले पाउडर में डाल दें ताकि गोली सुगंधित हो जाए। तीन दिन छाया में सुखाकर इसका प्रयोग करें और इलायची केवल खुशबू के लिए इसमें हमने प्रयोग की है। अब जानते हैं gorakhmundi के सेवन का तरीका। एक एक गोली दो समय गर्म दूध से या हल्के गर्म पानी से दिन में दो बार लें। सर्दी आने पर आप दो दो गोली ले सकते हैं। ये वो गोली है जिसकी अभी हमने आपको विधि बताई कि कैसे बनानी है। इसका चमत्कार प्रयोग आप खुद अनुभव करेंगे कुछ दिनों के प्रयोग से ही। आंखें तो ठीक होती ही हैं, साथ ही रात दिन परिश्रम करके भी आपको थकावट महसूस नहीं होगी। कील मुहासे, फुंसी, गुर्दे के रोग, सिर के रोग सभी में लाभ करेगी ये औषधि। जिन्हें पेशाब कम आती है या शरीर के किसी हिस्से में खून गिरता हो तो ठंडे पानी से लें। इतना सुरक्षित है कि गर्भवती को भी इसको दे सकते हैं। ध्यान रहे कि दो चार दिन में कोई लाभ नहीं होगा, लंबे समय तक आपको लेना पड़ेगा। गोली को अच्छी तरह से सुखा लें, अन्यथा अंदर से फफूंद लग जाएगी। तो दोस्तों आप भी gorakhmundi का सेवन करके इससे होने वाले फायदों को उठा सकते हैं और सभी तरह की बीमारियों से बचे रह सकते हैं। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।